हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हो हमारा चैनल Grow Books. तो आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है Strengths Finder 2.0। इनका लेखक का नाम है Tom Rath. यह बुक किसे पढ़नी चाहिए? College students, young adults, employees और बिजनेसमैन, मैनेजर्स, पेरेंट्स और टीचर्स। तो चलिए बुक को शुरू करते हैं। बड़े दुख की बात है कि लोगों को अपनी ताकत और टैलेंट पहचानने में मुश्किल होती है। वो ज़्यादा कुछ अचीव नहीं कर पाते क्योंकि वो ऐसे रोल्स ले लेते हैं जिसमें वो कमज़ोर रहते हैं। लेकिन रिसर्च से पता चला है कि जो लोग ऐसे रोल्स से काम करते हैं जिसमें वो बहुत अच्छे बहुत अच्छे हैं, वो ज़्यादा सक्सेसफुल और अचीवर्स होते हैं। क्या आपको पता है कि आपकी ताकत क्या है? याद रखिए, आपको जिस चीज़ की भी ज़रूरत है वह सब आपके पास है। यह बुक आपको पहला कदम लेने में मदद करेगी। इंट्रोडक्शन। वह क्या चीज़ है जो आप बिना किसी मुश्किल के मुश्किल के आसानी से कर सकते हैं? आपको क्या करना पसंद है? क्या इसका जवाब आपको तुरंत मिल गया या आपको सोचना पड़ा? अगर आपको इसका जवाब नहीं पता तो अब समय आ गया है कि आप अपनी ताकत और टैलेंट को समझने पर काम करें। यह जानना कि आप किस चीज़ में अच्छे हैं सिर्फ उसे इम्प्रूव नहीं करता, बल्कि आपके पास सक्सेस भी लाता है। आज हम जिस दुनिया में रहते हैं वह हमारी कमजोरियों पर काम करने पर ज़्यादा जोर देता है। यह उतना बुरा नहीं है, लेकिन ऐसा करते हुए आप अपनी ताकत को बेकार कर देते हैं। इस बुक के पहले पार्ट में आप अपने नेचुरल टैलेंट के इम्पोर्टेंस को सीखेंगे। आप देखेंगे कि आप जिन चीज़ों को अच्छे हैं उन पर फोकस करना आपको कहाँ ले जाता है। इस बुक के दूसरे पार्ट में आप एक्शन के 10 थीम्स और आइडियाज़ सीखेंगे। यहाँ आपको अपने ताकत को समझने में मदद पर मदद करने पर फोकस किया जाएगा। हर एक थीम को पढ़ते हुए आप आसानी से पहचान पाएंगे कि आप कहाँ फिट होते हैं और कहाँ आप सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव हैं। एक बार आप यह जान गए कि आप कहाँ फिट होते हैं तो इसके बाद आपको क्या करना है, इसके लिए यह समरी आपको टिप्स देगी। तो क्या आप अपना बेस्ट बाहर लाने के लिए तैयार हैं? पार्ट नंबर एक, अपनी ताकत को खोजना। नेचुरल टैलेंट वह चीज़ है जिसमें हम पहले से ही अच्छे हैं और उसे बढ़ाने का बहुत स्कोप होता है। लेकिन हमारी कमजोरियों पर फोकस करना, जैसे कि हमें सिखाया गया है कि सबसे मुश्किल होता है। अपनी कमजोरियों पर काम करना ऐसा ही है जैसे ईंट के दीवार के गिरने का इंतज़ार करना, क्योंकि आप उसे बार-बार हिलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सच्चाई यह है कि अगर आप किसी चीज़ के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप उस चीज़ में अच्छे नहीं हैं।
हर इंसान में किसी न किसी एरिया में सक्सेसफुल होने का पोटेंशियल होता है। आपको बस इतना करना है कि आपको उस चीज़ में अपना समय, मेहनत और एनर्जी लगाना है जिसमें आप नेचुरली अच्छे हैं। हेक्टर एक बहुत कमाल के मोची थे। वो मेक्सिको में काम करते थे, लेकिन वो अपने जूते बनाने के हुनर के लिए फ्रांस जैसी दूर दराज की जगहों पर भी जाने जाते थे। लोगों का दावा था कि वह दुनिया के सबसे अच्छे मोची थे। लेकिन हेक्टर अपने छोटे बिजनेस में ना खुश थे और ना ही संतुष्ट थे। वो आमतौर पर हफ्ते में तीस जोड़ी जूते बनाते थे, लेकिन उन्हें पता था कि उनके पास ज़्यादा बनाने की ताकत है। उनके एक दोस्त ने उनसे पूछा कि जब वो जानते हैं कि वो ज़्यादा बना सकते हैं तो वो इतने काम क्यों नहीं बनाते। हेक्टर ने अपने दोस्त को समझाया कि वह भले ही एक बहुत ही अच्छी मोची है, लेकिन वो अच्छा सेल्समैन नहीं है और उसे पैसे वसूलने में मुश्किल होती है। वो अपना ज़्यादातर समय जूते बनाने के बजाय, जो कि उसका नेचुरल टैलेंट है, अच्छा सेल्समैन बनने में लगाता है, जो कि उसकी कमजोरी है। तो हेक्टर के दो, दोस्त ने उसे सर्जियो से मिलवाया। सर्जियो एक बहुत अच्छा मार्केटर और एक नेचुरल सेल्समैन था। दोनों ने देखा कि एक साथ काम करने में दोनों का ही फ़ायदा है, तो उन्होंने एक साथ काम करना तय किया। एक साल बाद हेक्टर और सर्जियो हर हफ्ते सैकड़ों जोड़ी जूते बनाने, बेचने और उसके पैसे वसूलने लगे। यह एक सिंपल स्टोरी है कि अगर लोग अपनी ताकत बढ़ाने और जिस काम में वे अच्छे हैं वह करने में फोकस करें तो वह क्या कुछ हासिल कर सकते हैं। पार्ट टू, अपनी ताकत को अप्लाई करना। इस बुक का दूसरा पार्ट हर थीम से जुड़े कैरेक्टरिस्टिक्स को समझकर आपको अपनी ताकत पहचानने में मदद करेगा और साथ में आपका अगला कोर्स ऑफ एक्शन क्या होनी चाहिए और अलग-अलग थीम के लोगों के साथ मिलकर किस तरह काम करना चाहिए, इस पर भी टिप्स दिया गया है। पहला है अचीवर। अचीवर और ज़्यादा गोल्स और ज़्यादा सक्सेस पाने के लगातार और अटूट इच्छा है। अचीवर होने का मतलब है कि आपको हर दिन जीरो से स्टार्ट करने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन दिन के आखिर में आपको अच्छा फील करने के लिए कुछ ना कुछ हासिल करना होगा। जिस दिन आपने कुछ हासिल नहीं किया उस दिन आप खुश नहीं होंगे। हमेशा और ज़्यादा पाने की इच्छा रहती है। मिलेनी एक ई आर नर्स है। हर दिन वो सब देखती है जो उन्होंने अचीव किया है और उसके लिए खुद को पॉइंट देती है। मिलेनी कहेगी, आज मैंने ई आर इक्विपमेंट्स फिक्स किया है और डिलीवरी किया है। मैंने और मेरी असिस्टेंट ने लॉग बुक को इम्प्रूव करने का तरीका खोजा। मुझे खुद के लिए अच्छा फील हो रहा है। अचीवर बनने के एक्शन के लिए आइडियाज़ ऐसे जॉब पर काम करिए जो आपको जितनी आप चाहे उतनी ज़्यादा मेहनत करने की और अपनों आपको अपनी प्रोडक्टिविटी अपने हिसाब से मापने करने की आज़ादी दे।
खुद को अपना गोल पूरा करने के लिए समय दें और जब आप उस गोल को पा ले तो खुद को उसके लिए पॉइंट दें। अपने सक्सेस को एंजॉय और सेलिब्रेट करें। अपने लिए ऐसे मौके बनाएँ जिससे आप और ज़्यादा अचीव कर पाएँ। अचीवर्स के साथ काम करना। अचीवर्स आलसी लोगों से नफरत करते हैं। आलसियों के साथ कड़ी मेहनत से काम करके उनसे अच्छे रिश्ते बनाएँ। अचीवर्स को बिजी रहना पसंद है, उनके लिए मीटिंग बोरिंग होती है। अचीवर्स को ऐसी मीटिंग में बुलाएँ जहां वो पूरी तरीके से कंट्रीब्यूट कर सके, वरना उन्हें उनके काम पर फोकस करने दे ही सही। दूसरा आता है अडेप्ट करने की खूबी। अडेप्टेबिलिटी यानी अपडेट करने की खूबी का मतलब है अभी में जीना। अडेप्टेबल लोगों के लिए फ्यूचर वो जगह है जो ऐसी चीज़ों से बना होता है जो हम अभी करते हैं। अडेप्टेबल होना आपको प्रे, प्रेशर में भी इफेक्टिवली रिस्पॉन्ड करने में मदद करता है, भले ही ये आपके लिए प्लान्स ख़राब करे। अडेप्टेबिलिटी का मतलब है कि यह समझना कि फ्यूचर फिक्स्ड नहीं है और कुछ भी हो सकता है। जब आप अडेप्टेबल होंगे तब प्रेशर आपको दूसरे की तरह इनएफेक्टिव का अनप्रोडक्टिव बना सकता है। लिंडा प्रोजेक्ट मैनेजर और वह ऑफिस में सबसे शांत इंसान है। उन्होंने यह महसूस किया है कि वह अपने को कोवर्कर्स के मुकाबले अलग तरीके से रिएक्ट करती है। कभी कभी जब कुछ चीज़ें बहुत कम समय में पूरी करनी हो या अचानक से आ जाए, तब बहुत से लोग घबरा जाते हैं। प्रेशर उन्हें डरा देता है, लेकिन लिंडा के लिए ये ज़िंदा होने की फीलिंग देता है। वह प्रेशर जैसे जिस पर तुरंत ध्यान देने की ज़रूरत है, वह उन्हें बहुत एक्साइट करता है। इस कारण से लिंडा बहुत प्रेशर में भी बहुत फ्लेक्सिबल और प्रोडक्टिव बनी रहती है। अडेप्टेबल बनने के लिए एक्शन के लिए आइडियाज़ टेस्ट सिचुएशन में दूसरों को भरोसा दिलाने वाले शांत इंसान बने। आप चीज़ों की ओर जितनी कितनी जल्दी रिएक्ट करते हैं उस पर काम करें। दूसरों को अपने लिए प्लान कर दें। ऐसे रोल्स पर फोकस करें जिसमें फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत हो, जैसे कि ऑफिस के रोज़मर्रा के बदलाव। अडेप्टेबल लोगों के साथ काम करना। ऐसे लोगों के साथ काम करना आसान होता है क्योंकि उनकी फ्लेक्सिबिलिटी के कारण दूसरों को लिए दूसरों के लिए आरामदायक माहौल बन जाता है। यह शॉर्ट टर्म और अर्जेंट प्रोजेक्ट्स पर काम करने के लिए ज़्यादा अच्छे होते हैं। तीसरा आता है एनालिटिकल। एनालिटिकल इंसान के तौर पर आपको किसी भी दाव को सच मानने के लिए प्रूफ की ज़रूरत होती है। आप किसी भी आइडिया को एक एक करके सभी लेयर्स को देखते हैं जब तक आप इसके जड़ को खत जड़ को ना देख ले। दूसरे शब्दों में आप यह जानना चाहते हैं कि वह आइडिया सच में उतना अच्छा है या नहीं जितना वह सुनने में लग रहा है। आपको हर आइडिया के साथ नंबर और डाटा चाहिए होता है।
और आप यह समझना चाह समझना चाहते हैं कि एक चीज़ किस तरह दूसरी चीज़ को इफ़ेक्ट करेगी। एनालिटिकल होना आपको हर चीज़ को जड़ तक पहुँचने में मदद करता है। लेस्ली स्कूल प्रिंसिपल है। एक स्टूडेंट्स के ग्रुप को करते हुए उन्होंने महसूस किया कि उनकी परफॉर्मेंस में यूनिफॉर्म या बराबर है, जो एक साल से दूसरे साल में एक सी है। वहीं बच्चे हर साल अलग अलग स्कोर करते हैं। एनालिटिकल इंसान होने के कारण उन्होंने इसका कारण पता लगाने के लिए बहुत से सवाल किए। जैसे लेस्ली ने पूछा, वह किस बिल्डिंग में है, कौन से टीचर्स उन्हें पढ़ा रहे हैं और उन्हें पढ़ाने का कौन सा तरीका को यूज़ किया जा रहा है। ऐसे सवालों ने लेस्ली को इनकंसिस्टेंसी का कारण जानने में मदद किया। एनालिटिकल बनने के एक्शन के लिए आइडियाज़ ऐसे फील्ड में काम कीजिए जो आपको डाटा एनालाइज करने पर और पैटर्न खोजने दे, जैसे मार्केटिंग और रिस्क मैनेजमेंट। ऐसा कोर्स कीजिए जो आपके एनालिटिकल टैलेंट को बढ़ाने का मौका दे। लोगों को बताएँ कि जब वह कोई आइडिया लेकर आपके पास आते हैं तो उनके पास उसे सपोर्ट करने के लिए इंफॉर्मेशन होना चाहिए। एनालिटिकल लोगों के साथ काम करना, एनालिटिकल लोगों से बात करते हुए सभी प्रॉब्लम के लिए समय निकालना, क्योंकि वे सभी बारीकियों को जानना चाहेंगे। ऐसे लोगों को अपने आइडिया बताते समय हमेशा खुद को सपोर्ट करने के लिए ज़रूरत की सभी चीज़ें रखें। चार नंबर, भरोसा। भरोसा करने वाले लोगों के कुछ वैल्यूज होते हैं जो आसानी से नहीं बदले जा सकते। भरोसा लोगों को खुद में और दूसरों में ज़िम्मेदारी और अच्छी सोच की कदर करना सीख सीखता है। ये एक इंसान को ज़िंदगी को पर्पस और संतुष्टि देता है। जब आप भरोसा करते हैं तो आप जो चाहते हैं उसके बीच में कुछ भी नहीं आ सकता। जो आप कर रहे हैं वो आपके लिए ज़रूरी हो जाता है, भले ही उसके लिए आपको तारीफ़ मिले या ना मिले। लारा एक कॉलेज प्रेसिडेंट है। हर दिन वो घंटों अपने काम में लगा लगाती है, भले ही उसके लायक उसे पैसे मिले या ना ही। हाल ही में उसे पता चला कि वो अपने एस्टेट में स्टेट में सबसे कम पैसों पर काम करने वाली कॉलेज प्रेसिडेंट है। फिर भी इससे उसके काम में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि लारा मानती है कि मेहनत करना सही है। बिलीवर बनने के लिए एक्शन के लिए आइडियाज़ लोगों को अपने वैल्यूज और बिलीफ्स बताने से डरिए मत। ऐसे लोगों को अपना दोस्त बनाइए जिनके वैल्यूज आपसे मिलते हो। आप जब आ, जब लोग आपको बिना अपने बिलीफ्स बताए तो उन्हें जज ना करें। भरोसा करने वाले लोगों के साथ का, काम करना, दूसरों के बिलीफ्स को समझने की और उसकी रिस्पेक्ट करने की कोशिश करें। उनके बिलीफ्स की और उनके कमिटमेंट की तारीफ़ करें और उनका सम्मान करें। पाँच नंबर आता है कमांड। कमांड मतलब कंट्रोल लेना होता है। जब दूसरे मुश्किल चैलेंज ले, लेने से डरते हैं तब वह इंसान जिसमें डिमांड होता है, जिसमें जिसमें कमांड होता है, वह बिना डरे इसमें कूद पड़ता है। भले ही सच बोलना मुश्किल हो, लेकिन आप फिर भी सच बोलने के लिए मजबूर हो जाएँगे।
सामने से सवाल जवाब आपको डराता नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यह पहला कदम है। कमांड में होना आपको सभी को एक साथ रखने के लिए मोटिवेट करता है। डायन एक हॉस्पिटल में काम करती है। वह खुद को बोल्ड यानी अपनी बात मनवाने वाली इंसान नहीं समझती, लेकिन वह ज़िम्मेदारी लेती है। उनके जॉब में उन्हें ज़िम्मेदारी लेनी पड़ती है, जैसे कि वह एक मरते हुए इंसान के रूप में जाती है और उस इंसान के फैमिली अगर कंफ्यूज है तो उन्हें नहीं पता कि क्या करना है। आमतौर पर ऐसी ऐसे में फैमिली डरी हुई होती है और जो हो रहा है उसे मान नहीं पाते। इस समय में उन्हें किसी की ज़रूरत होती है जो उन्हें बता सके कि क्या होने वाला है। डायन की जॉब आसान नहीं है, लेकिन फैमिली सच जानना चाहती है और डायन को सच बताना पड़ता है। कमांड करने के एक्शन के लिए आइडियाज़ कमांड कमांड वाले थीम में होने का मतलब है आपको दूसरों का कंफर्ट करना यानी आराम देना होगा। ऐसा करने के लिए अपना टोन, शब्द और हाव भाव या इशारों अच्छा रखने की प्रैक्टिस कर, करनी होगी। भले ही कोई बात कितनी भी सेंसिटिव हो, लेकिन सच बोलने में शर्माए नहीं। ऐसे माहौल में काम करें जहाँ पर आपको लोगों को मानने की ज़रूरत हो, जैसे सेल्स और मार्केटिंग। ऐसे लोगों के साथ काम करना जिनके पास कमांड है। ऐसे लोगों से आप सलाह ले सकते हैं क्योंकि वे आपको सीधा जवाब देंगे। जब आपको किसी को मानना हो तो ऐसे तो ऐसे लोगों को इसे करने दें। छठा नंबर है कंसिस्टेंसी। इस थीम के लोगों के लिए बैलेंस बनाए रखना बहुत ज़रूरी होता है। कंसिस्टेंसी मतलब सभी के साथ बिना उनका स्टेटस देखे एक जैसा व्यवहार करना। इसमें आपको यह पसंद नहीं होता जब लोगों के बैकग्राउंड या जान पहचान की कमी के कारण उनके साथ खराब व्यवहार किया जाता है। आपको ऐसा लगता है कि आपको ऐसा लोग ऐसे लोगों को खराब व्यवहार से बचाना चाहिए। जेमी एक मैगजीन एडिटर हैं। वो लकी थे कि उनकी फैमिली उनका ट्यूशन फीस और एनबीसी में इंटर्नशिप कर, का खर्चा उठा सकती थी, लेकिन जेमी को यह पसंद नहीं था कि दूसरों को सेम फ़ायदा या अधिकार नहीं मिलता। हालाँकि उनके फाइनेंशियल कंडीशन में उनका कोई कंट्रोल नहीं है। जेमी ने एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम बनाने का फैसला किया जिससे गरीब घर से आए भी बच्चे जगह इंटर्नशिप कर सके। कंसिस्टेंस इंसान बनने के एक्शन के लिए आइडियाज़ ऐसे रोल में काम कीजिए जो आपको सबके लिए बैलेंस बनाने दे। ऐसे वैल्यूजन बनाइए जिसे बदलना या जिसे छेड़छाड़ करना आसान ना हो। कंसिस्टेंस थीम वाले लोगों के साथ काम करना चेंज के समय में उनका साथ दे क्योंकि वो माहौल का अंदाज़ा लगाने में अच्छे होते हैं। उन्हें डिसीजन लेने दे क्योंकि वो समानता और फेयरनेस पर विश्वास करते हैं।
सात, डेवलपर। डेवलपर थीम के इंसान होने के कारण आप दूसरों में पोटेंशियल आसानी से देख सकते हैं। आपको लगता है कि सभी में पावर होती है और आप उन्हें वह पावर ढूंढकर कामयाब होने में मददगार कर कर सकते हैं। आप ऐसे इंटरेस्टिंग और चैलेंजिंग आइडियाज़ खोजते हैं जो आपकी ग्रोथ में मदद कर सके। दूसरों को कामयाब होता हुआ देखकर आपको खुशी होती है। जब आप डेवलपर होते हैं तो लोग आपके पास इनकरेजमेंट इनकरेजमेंट और सही सलाह लेने आते हैं। एना एक नर्स है जिसकी एक पेशेंट थी जिनके लंग्स ख़राब हो चुके थे और उन्हें पूरी ज़िंदगी ऑक्सीजन पर रहना था। पेशेंट एक यंग औरत थी जो कि अब कभी नॉर्मल ज़िंदगी नहीं जी सकती थी। एना उस पेशेंट के पास गई जिसे सांस लेने में मुश्किल हो रही थी। उस पेशेंट को लग रहा था कि वह अब कभी काम नहीं कर पाएगी और अपनी फैमिली को सपोर्ट नहीं कर पाएगी। पेशेंट बहुत दुखी थी और सुसाइड करना चाहती थी। तो एना ने उसे कहा कि ऐसी चीज़ों पर फोकस करे जो वो कर सकती है, ना कि ऐसी चीज़ों पर जो वो नहीं कर सकती। एना को पता चला कि वह औरत आर्ट एंड क्राफ्ट बनाने में बहुत अच्छी थी। एना ने उनसे कहा कि वो अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए अपने आर्ट वर्क को बेच सकती है। पेशेंट ने एने का एने से कहा कि उन्हें मुश्किल से दिन में एक बर्तन भी धोने की एनर्जी नहीं है, तो एना को कैसे लग रहा कि वो कुछ बना सकती है। एना ने उनसे कहा कि आज एक बर्तन धोना काफ़ी है, क्या पता कल उनसे पास दो बर्तन धोने की एनर्जी हो। साल पूरा होने तक वो औरत हर तरह के आर्ट एंड क्राफ्ट बनाकर बेचने लगी। डेवलपर बनने के लिए एक्शन के लिए आइडियाज़ ऐसे रोल में काम करें जो आपको दूसरे के पोटेंशियल देखने और डेवलप करने दे। उन सभी मेंटर्स के बारे में सोचिए जिन्होंने आपको Grow करने में मदद किया है और उन्हें अपना पोटेंशियल देखने के लिए धन्यवाद दें। जब दूसरे कामयाब हो तब उन्हें अपना ग्रोथ बढ़ाने के लिए ज़रूर कहें। डेवलपर थीम वाले लोगों के साथ काम करना डेवलपर्स को उन्हें कंट्रीब्यूशन याद दिलाए कि कैसे उन्होंने अपने इंकरेजमेंट के दूसरे को कामयाब होने के मदद की है। जब आप दूसरों को उनके काम के लिए पहचान दिलाना चाहते हैं तब आप डेवलपर की मदद लें क्योंकि वो आपको सही सलाह देंगे। आठवां था एम्पैथी। एम्पैथी का मतलब खुद को दूसरी जगह रख कर देखना ताकि यह समझ सके कि दूसरों का क्या फील कर रहे हैं। आप हर बात उन्हीं बात से सहमत नहीं हो सकते और ना ही उन पर तरस खा सकते हैं, लेकिन आप समझते हैं कि वह क्या कहना चाह रहे हैं। आप उनके अंदर की आवाज़ सुनते हैं जो और कोई नहीं सुनता।
आप हमेशा जानते हैं कि आपको क्या और कैसे कहना है ताकि वो खुलकर आपसे आपके मन की बात कह सके। इसलिए लोग आपसे आपसे कुछ भी कहने के लिए सेल्फ फील करते हैं। हाल ही की मीटिंग में एलिस के कलीग ने बोर्ड के सामने एक नया आइडिया रखा। वह आइडिया उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट था, लेकिन जब उसने वो आइडिया बताया तब किसी ने उसकी तारीफ नहीं की। वो कलीग इतनी दुखी थी कि मीटिंग के कई दिन बाद तक वो नॉर्मल नहीं हुई। एलिस ने देखा कि वह उदास है और मीटिंग में जो हुआ उस पर बुरा असर हुआ है, तो एलिस ने अपने कलीग से बात करने का फैसला किया। एलिस को पता था कि उन्हें क्या बात करनी है जिससे उनके कलीग उनसे कंफर्टेबल खुलकर बात कर सके। जल्द ही कलीग उन उन्हें बताने लगी कि वह क्या फील कर रही थी। एलिस समझ सकी कि उनकी कलीग का क्या फील रही है क्योंकि उनमें एम्पैथी थी। एम्पैथी रखने के लिए एक्शन के लिए आइडिया, जब आप दूसरों को खुद के लिए या दूसरों के लिए कुछ गलत करते देखते हैं तब उसके लिए एक्शन लें। ऐसे रोल में जिससे आप मेंटर का काम कर सके, अपने एम्पैथी थीम को दूसरों को अपनी बातों और दयालु व्यवहार से इंकरेज करने के लिए यूज करें। एम्पैथी रखने वाले लोगों के साथ काम करना, जब आपको जानना हो कि दूसरों फैसला कैसा फील कर रहे हैं तब ऐसे इंसान से पूछिए जिसमें गहरी एम्पैथी यानी हमदर्दी हो, क्योंकि ये दूसरे के इमोशंस की ओर सेंसिटिव होते हैं। जब आप एम्प्लॉयर्स या कस्टमर को समझाना चाहते हैं तो इन लोगों से मदद लीजिए। एम्पैथी रखने वाले लोग बातचीत करने में और परेशानी समझने में ज़्यादा अच्छे होते हैं। नौवा, इंडिविजुअलाइजेशन। इंडिविजुअलाइजेशन वो थीम है जो लोगों के अंदर यूनिक यूनिकनेस को अप्रिशिएट करती है। आप लोगों के बीच के फ़र्क पर फोकस करना पसंद करते हैं और आपको अच्छा नहीं लगता जब लोगों जनरलाइज या आम बना दिया जाते हैं। आप हमेशा लोगों के स्टाइल, सोचने का तरीका पसंद और मोटिवेटिंग फैक्टर जानना चाहते हैं। जब आपके पास इंडिविजुअलाइजेशन टैलेंट हो तब आप हमेशा अपने दोस्त के बर्थडे के लिए बिल्कुल सही गिफ्ट चुनते हैं। आपको लोगों के और करीबी ऑब्जर्वेशन आपको उन्हें ज़्यादा अच्छे से समझने में मदद करता है। एंड्रिया एक इंटीरियर डिजाइनर है। उनको काम लोगों को घरों को नए तरीके से सजाना है। जब एंड्रिया लोगों से यह पूछती है कि उनके अपना घर कैसा सजाना है तो ज़्यादातर लोग उससे उसका जवाब नहीं दे पाते। क्लाइंट पूरे तरीके से समझ नहीं पाते कि उन्हें क्या चाहिए। हालांकि जब वो लोग उनके घर से उनके फेवरेट जगह पूछते हैं तो वो मुस्कुरा कर उन्हें सीधे वहाँ जगह ले जाते हैं। इस तरह से एंड्रिया समझ पाती है कि उन्हें क्लाइंट किस तरह के इंसान है और उन्हें क्या चाहिए। इंडिविजुअलाइजेशन के एक्शन के लिए आइडियाज़ अपने लिए ऐसे रोल से चुने जहाँ पर आप आसानी से लोगों को यूनिकनेस को पहचान सके और उसे बढ़ा सके। लोगों को यह बात आए कि सभी के साथ अलग तरीके से लेकिन समानता के साथ व्यवहार करना सही है। इंडिविजुअलाइजेशन थीम होने के कारण आप लोगों की पसंद नापसंद को पहचान सकते हैं और उन्हें उस जगह को पहचानने में मदद कर सकते हैं जहां वह फिट होते हैं।
ऐसे लोगों के साथ काम करना जिनमें इन इंडिविजुअलाइजेशन है। जब आपको दूसरों का नज़रिया समझने की ज़रूरत हो तब इन लोगों की मदद लें। जब आपको अपनी यूनिकनेस या टैलेंट पहचानने में परेशानी हो तब इनसे इनका ऑनेस्ट ओपिनियन लें। अध्याय पार्ट नंबर दस। दस, जिम्मेदारी। रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जो आप कर रहे हैं उसके पूरे होने तक की उसकी जवाबदारी लेना। जब आपसे की गई उम्मीदों को आप पूरा नहीं कर पाते तो आप ऐसे रास्ते खोजते हैं जिससे आप दूसरी पार्टी को उसकी भरपूर भरपाई कर सकें। आप बहाना नहीं खोजते और आप जानते हैं कि माफ़ी मांगना काफ़ी नहीं है। आप चीज़ों को ठीक करने के लिए कुछ भी करेंगे। और लोग अक्सर आपको नई ज़िम्मेदारी देना चाहते हैं क्योंकि वह जानते हैं कि आप वह काम पूरा और ठीक से करेंगे। यह भी हो सकता है कि लोग इसका फ़ायदा उठाएँ। हमेशा ऐसी ज़िम्मेदारी उठाएँ जो आप पूरा कर सकें। कैली एक बिजनेस में ऑपरेटिंग मैनेजर है। नवंबर में स्वीडन से काउंटी मैनेजर ने उन्हें कॉल किया और अपनी inventory को जनवरी तक बढ़ाने को कहा। कैली ने यह अपनी टीम को बताया कि और उन्हें लगा कि सभी को यह बात पता है कि शिपमेंट जनवरी तक के लिए बढ़ा दी गई है। इकतीस दिसंबर को उन्होंने अपने मैसेज चेक करते हुए महसूस किया कि ऑर्डर पहले ही भेज दिया गया है और उसका बिल बना दिया गया है। कैली ने तुरंत अकाउंट मैनेजर को कॉल किया और बताया कि क्या हुआ। मैनेजर बहुत ही नाराज़ और निराश थे। कैली को पता था कि उन्हें यह सिचुएशन ठीक करनी होगी। उन्होंने सप्लायर कंपनी कंट्रोल से बात की और वो एक नतीजे पर आए कि inventory को वापस उनके बुक्स में रख दिया जाए। इसे कैली का पूरा वीकेंड लग गया, लेकिन उन्हें यह पता था कि यह करना सही है। ज़िम्मेदारी लेने के एक्शन के लिए आइडियाज़ इंटरव्यू इंटरव्यूअर को अपनी ज़िम्मेदारी होने के टैलेंट के बारे में बताइए और इस बात पर जोर दीजिए कि आप अपने एक्शन की ज़िम्मेदारी लेते हैं। ऐसे लोगों के साथ काम कीजिए जिनमें ज़िम्मेदारी का लेने का टैलेंट हो, क्योंकि ये लोग आपको मोटिवेट करेंगे। आपको जो आपको जो भी प्रोडक्ट प्रोडक्ट प्रोजेक्ट दिया गया है उसकी पूरी ज़िम्मेदारी ले। जिम्मेदार लोगों के साथ काम करना, जिम्मेदार लोगों को कभी भी काम जल्दी पूरा करने के लिए जोर ना दें, क्योंकि उन्हें पसंद नहीं कि स्पीड को क्वालिटी से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाए। ऐसे लोग जब जब कुछ गलत कर देते हैं वो उन्हें बहुत ही अफेक्ट करता है। उन्हें ऐसी सिचुएशन से बचाने से मदद करें जिसमें उनसे कोई गड़बड़ी हो, जिसमें उनसे कोई गड़बड़ी ना हो। उन्हें आराम से समझाए कि जब तक वो अपनी हाथ की ज़िम्मेदारी पूरी ना कर ले वो और नई ज़िम्मेदारी नहीं ले सकते।
इसके बाद आता है कंक्लूजन। तो आपने सीखा कि अगर नेचुरल टैलेंट पर फोकस किया जाए तो वह किसी को भी ज़्यादा अचीव करने की में मदद कर सकता है। हम बहुत कुछ अचीव करने के चक्कर में फेल हो जाते हैं क्योंकि हम अपनी कमजोरियों पर फोकस करते हैं, लेकिन यह तरीका हमें ज़्यादा दूर तक नहीं ले जा सकता। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट पाने के लिए अपनी ताकत पर समय लगाए। अपने ताकत के दस थीम्स के बारे में सीखा। आप एक अचीवर, एक अडेप्टेबल या एनालिटिकल इंसान या स्ट्रॉन्ग बिलीफ वाले इंसान बन सकते हैं। हिम्मत, कंसिस्टेंसी या हमदर्दी आपकी ताकत हो सकती है। या यह जिम्मेदारी लेना, इंडिविजुअलिटी देखना या दूसरों के अंदर पोटेंशियल को डेवलप करना भी हो सकता है। उम्मीद करते हैं इस बुक ने आपको अपनी ताकत पहचानने में मदद की होगी और आपको ये सिखाया होगा कि उसे आगे इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं। दूसरों को कुछ आसानी से और परफेक्टिकल करता हुआ देखकर निराश ना हो। खुद को यह याद लाए कि हम सब कहीं ना कहीं शुरुआत करते हैं। जो टैलेंट आप आप में है उसे डेवलप करने के लिए छोटे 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 कदम लेने से डरिए मत। खुद पर विश्वास।